हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? अभी आपने हमारी जो प्रीवियस वीडियोज है उनको देख लिया होगा, जिसमें हमने जेनेटिक्स के बारे में आपको डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को समझाया गया है कि जेनेटिक्स क्या होती है, जीन्स क्या होती है और जीन्स का one generation to another generation inheritance कैसे होता है, यानी कि एक जीन्स है वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में किस तरीके से ट्रांसमिट होती है, संचरित होती है। और उसके बाद में हमने पिछली जो वीडियो में बताया गया था that what is the sex determination in the monosexual animals, तो आज उसी कड़ी में हम आगे की तरफ बढ़ेंगे और आज आपको समझना है कि honey bee में किस तरीके से सेक्स डिटर्मिनेशन होता है। तो सबसे पहले हम टाइटल को लिखते हैं, उसके बाद में टॉपिक को शुरू करते हैं और बहुत ही ध्यान से समझिएगा, बहुत इजी है। honey bee यानी कि मधुमक्खी एक कॉमन एनिमल है जिसको हम हमारे एनवायरनमेंट में देखते रहते हैं। अतः आपको एक जूलॉजी के स्टूडेंट होने के नाते आपको sex determination in honey bee के बारे में प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, और यही हमारा आज का प्रयास रहेगा। तो पहले टाइटल लिखते हैं, sex determination in honey bee. Sex determination, sex determination यानी कि मधुमक्खियों में किस तरीके से लिंग निर्धारण किया जाता है। मधुमक्खी नाम खुद ही बता रहा है क्या है, मधु यानी कि शहद, और मक्खी वो मक्खियाँ जो कि हनी प्रोडक्शन करती है, शहद का उत्पादन करती है, इसलिए उसका नाम क्या रखा गया है, honey bee बोलते हैं। हनी और bee, the bee the producing honey, उसी को हम क्या बोलते हैं, honey bee बोलते हैं। साइंटिफिक नेम की बात करें तो इसकी डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज है, उनमें से अगर मैं कॉमन कुछ स्पीसीज की बात करता हूं, यहां पर अभी ये नाम भी लिख देंगे, Apis dorsata, Apis florea, Apis mellifera, Apis indica. There are different kinds of, uh, species of honey bee, uh, is found in the India. Uh, ये चार तरह की जो मक्खियां रहती हैं और उसमें से जो एपिस डोरसेटा होता है उसको हम रॉक बी बोलते हैं। मैं यहाँ हम बात करेंगे सेक्स डिटर्मिनेशन की। सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे होता है, लिंग का निर्धारण कैसे किया जाता है। नॉर्मली सभी जो एनिमल्स होते हैं उसमें हम जब भी लिंग का डिस्कशन करते हैं केवल दो नाम लेते हैं, मेल एंड फीमेल, नर और मादा। और यहां पर जब बात करते हैं honey bee की, तो यहां पे तीन वैरायटी होती है, इसलिए honey bee का जो सेक्स डिटर्मिनेशन होता है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि honey bee में आपने पढ़ा हुआ है क्विंस होती है, ड्रोन्स होते हैं और उसके अलावा वर्कर्स होते हैं। और जो क्विंस होती है वो कैसी होती है, आ, आ, हम कहेंगे क्विंस जो है वो मादा है और वो फर्टाइल होती है, यानी कि उसमें बच्चों को जन्म देने की, अंडे बनाने की क्षमता पाई जाती है, capacity of producing the eggs, that's why queens is called as the fertile.
मेल जो होते हैं उसको ड्रोन कहते हैं। ये सभी आ जाएगा अभी बोर्ड के अंदर, आप समझेंगे यहाँ पे, है ना। तो मेल होते हैं वो क्या होते हैं, ड्रोन्स होते हैं, वो भी फर्टाइल होते हैं, और वर्कर्स होते हैं वो स्टेराइल होता है। तो जब कभी भी हम whenever we discuss about the sex determination in the honey bee, तो we, uh, we discuss, uh, uh, on the male, female and the sterile workers है। तो थोड़ा डिफरेंट काइंड का सेक्स डिटर्मिनेशन इसमें होता है, उसको अभी हमें समझना है। honey bee के सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए हम एक टर्म काम में लेते हैं। देखिए मैं फिर बताता हूं, हर अपने पॉइंट से एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकलेगा। honey bee में जो सेक्स डिटर्मिनेशन है उसे हैप्लोइड डिप्लोइड मेथड भी बोलते हैं, mechanism haploid diploid sex determination. And what is the mean of the haploid diploid sex determination? और कोई भी एनिमल देख लें, जैसे ह्यूमन बीइंग की बात करें, मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों कैसे होते हैं, डिप्लोइड होते हैं। लेकिन यहां पर क्या honey bee में नर यानी कि जो मेल है वो कैसा है, हैप्लोइड है, और मादा यानी कि फीमेल है वो कैसी होती है, डिप्लोइड होता है। इसलिए हम इसको बोलते हैं हैप्लोइड डिप्लोइड मैकेनिज्म बोलते हैं। टर्म को लिखते हैं, उसको समझिएगा। देखिए हमने कहा ये मैकेनिज्म कौन सी है, इस मैकेनिज्म का नाम है हैप्लोइड और डिप्लोइड मैकेनिज्म बोल सकते हैं। हैप्लोइड डिप्लोइड मैकेनिज्म ये आ गया। अब यहीं पर मैं इसके नीचे लिख देता हूं, आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, क्योंकि इसमें जो मेल होता है वो कैसा है, मेल होते हैं इसमें हैप्लोइड और फीमेल कैसी होती है, डिप्लोइड। ये छोटी-छोटी बातें हैं जो ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस बनाती रहती है, जिसको आपको समझना बहुत जरूरी होता है। अगर आपको पूछ ले honey bee में सेक्स डिटर्मिनेशन होता है उसको हैप्लोइड डिप्लोइड मैकेनिज्म क्यों कहते हैं, तो हम कहेंगे the males are the haploid and the females are females are diploid, females females are diploid, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, हैप्लोइड डिप्लोइड मैकेनिज्म कहते हैं। फीमेल्स, फीमेल्स क्या होती है, वो होती है डिप्लोइड होती है। अब ऐसे कैसे हो गया है ये भी हमें समझना है कि मेल हैप्लोइड होगा और फीमेल डिप्लोइड होगा, जबकि तो फिर इसमें कैसे डेवलपमेंट हुआ है उसी के मैकेनिज्म समझना। एक अपने एक फ्लो चार्ट को बनाएंगे, उस फ्लो चार्ट से सभी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी। जहां भी कंफ्यूजन होता है वीडियो को स्टॉप करेंगे, रिपीटेशन करेंगे और आपको समझ में आ जाएगा कंफर्म। तो चलिए अभी हम यहाँ पे टॉपिक को, अ, स्टार्ट करते हैं एक फ्लो चार्ट के फॉर्म में। सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एक फीमेल, अ, फीमेल यानी कि बात करें तो honey bee में फीमेल कौन सी होती है, उसको हम बोलते हैं क्वीन बोलते हैं, क्वीन बोलते हैं। हम्म, अब ये जो फीमेल है इसमें देखते हैं इसका क्या क्रोमोसोमल अरेंजमेंट है। इस फीमेल, फीमेल कैसी होती है मैं पहले ही बता चुका हूं आपको, इनिशियली डिप्लॉइड होती है, यहां बता चुके हैं फीमेल क्या होती है, इसमें डिप्लॉइड फीमेल होती है। डिप्लॉइड फीमेल है और इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने होते हैं, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं इसमें 32।
ये हो गए 32, और इसी 32 को हम डिनोट करते हैं टू एन से। ये हमने हमेशा पढ़ते आए हैं, हैप्लॉइड को एन बोलते हैं और डिप्लॉइड को टू एन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कहा फीमेल में क्रोमोसोम कितने होते हैं, 32 होता है, वो इसका डिप्लॉइड नंबर होता है। And by the process of oogenesis, by the process of oogenesis ये क्या करेगी, बहुत सारे हैप्लॉइड एग्स बनाती है। कैसे बनाती है उसको देखेंगे, सब कुछ इसी डायग्राम में ही आपको देखना है और कहीं भी कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये हमने कहा इसमें ये बन गई एग्स ऊजेनेसिस के प्रोसेस से, यहां पर नाम भी अपने लिख देते हैं ऊजेनेसिस, ये हो गया प्रोसीजर का नाम oogenesis. We all know that the process of formation of eggs in the female is called as the oogenesis. Oo, oo means होता है एग होता है, जेनेसिस मींस जनरेशन हो गया, इसलिए कहते हैं oogenesis, generation of new eggs. तो ये जो डिप्लॉइड है इस फीमेल में ऊजेनेसिस होगा, और ऊजेनेसिस होगा तो ऊजेनेसिस में क्या होगा, मियोसिस भी होगा। मियोसिस, मियोसिस, छोटी छोटी बातों को क्लियर करते चलें, रटने की जरूरत नहीं है। मियोसिस को क्या बोलते हैं हम, अर्धसूत्री विभाजन बोलते हैं। पहले हिंदी में समझते हैं फिर इंग्लिश में देखेंगे। मियोसिस में होता है अर्धसूत्री विभाजन, अर्ध मीन्स होता है हाफ, आधा, और सूत्र मीन्स होता है chromosome. The cell division in which, uh, the daughter cell, uh, receive half of the chromosomes from the mother, है ना। यानी कि एक, अ, अ, अंडजनन में, अंडजनन के दौरान क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, और जो नए बनने वाले अंडे होते हैं उनमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है, इसलिए हम बोलते हैं अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस कहते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम पहले एक्स बना लेते हैं कि जब फीमेल है जिसको हम क्वीन बोलते हैं, डिप्लॉइड होती है, 32 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, और ऊजेनेसिस से क्या बनेंगे, इसमें ओवम बनेंगे, और उसी ओवम को हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। चीजों को समझना है रिलैक्स के अंदर, बिना किसी जल्दबाजी को किए हुए रिलैक्स में समझेंगे तो दुनिया में सबसे सरल काम होता है पढ़ना और पढ़ाना, ब-, बशर्ते कि आप उन सभी चीजों को, साइंस के कॉन्सेप्ट को रटे नहीं, समझने का प्रयास करेंगे तो सब कुछ इजी रहेगा। ये हो गया इसका न्यूक्लियस, सभी में क्या है न्यूक्लियस, और ये जो एग्स होते हैं वो कैसे हैं, हैप्लोइड होते हैं। ये एग्स कैसे हैं, हैप्लोइड। साइड में अपने नाम लिख देते हैं यहाँ पे, ये एग्स बन गए हैं और ये होते हैं हैप्लोइड। हैप्लोइड का मतलब हो गया स्मॉल एन, क्योंकि स्मॉल एन से हमने हैप्लोइड बताते हैं। साथ में मैं ये कह रहा हूं the females are the diploid and consisted of 32 chromosomes. That means all egg receive how much number of, how many numbers of chromosomes? Half.
from the mother. 16 chromosomes आ गए हैं। यहां पर अपने लिख देते हैं ताकि आपको नोट्स बनाने में दिक्कत ना आए, आराम से आप समझ पाएंगे। ये सारे के सारे एग कैसे हैं? हैप्लॉइड है, एन, ये हो गया haploid number of chromosomes are found in the eggs. Everything is clear in the chart. The female queen हो गया डिप्लॉइड, 32 क्रोमोसोम्स हो गए, मियोसिस से जनरेशन हुआ, हाफ आ गए। आगे देखिएगा क्या हो रहा है, आगे होगा इनका फर्टिलाइजेशन। इन मैं पहले दो कंडीशन की बात कर रहा हूं, स्टेप बाय स्टेप चलना है। यहाँ पे ये जो एग है इसका फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन हम जानते हैं क्या होता है, फ्यूजन ऑफ ओवम और स्पर्म। ये है एक स्पर्म है, ओके। स्पर्म एक गैमेट है, इसलिए ये भी कैसा होगा, हैप्लॉइड ही होगा। स्पर्म एक गैमेट है तो ये भी कैसा होगा, एन। एन का मतलब क्या होता है, हैप्लॉइड। इसका मतलब क्या हुआ कि क्रोमोसोम कैसे होंगे, हाफ होंगे। टोटल क्रोमोसोमल कितने होते हैं डिप्लॉइड में, 32, तो इसमें क्रोमोसोम कितने होंगे, 16। सिमिलरली ये वाला जो एग है इसका भी फर्टिलाइजेशन हुआ किसके साथ, एक एग, एग से। ये भी कैसा है, एन है। नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कैसे होते हैं, 16। और पहले से मैंने कहा इसमें कितने हैं number of chromosomes already, ovum में 16, इस ओवम में भी 16। All the eggs receive 16 chromosomes from the mother body. तो अब रिजल्ट तो आपके सामने आ रहा है, इसमें कोई आपको कंफ्यूजन होने की, कंफ्यूजन रखने की जरूरत ही नहीं है। 16 क्रोमोसोम्स है एग में, 16 क्रोमोसोम्स है स्पर्म में, दोनों आपस में कर लेंगे फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन करेंगे तो बनेगा जाइगोट, और वो जो जाइगोट है उसमें कितने क्रोमोसोम्स हो जाएंगे, ये वाला, ये बन गया एक जाइगोट बन गया। सिमिलरली यहां पर भी हो गया फर्टिलाइजेशन, यानी हम ये कह सकते हैं जाइगोट, या हम इसको बोल सकते हैं फर्टिलाइज्ड एग। नाम लिख देते हैं यहाँ पे, हम क्या लिख सकते हैं इसको, हम इसको कह सकते हैं फर्टिलाइज्ड एग बोल दें, या हम इसको क्या बोल सकते हैं, जाइगोट। ये बन गया जाइगोट। तो 16 plus 16 number of chromosomes would be 32. Number of chromosomes would be 32 in the fertilized egg और जाइगोट। इन दोनों एग का स्पर्म से फर्टिलाइजेशन हुआ, 16 chromosome of the ovum and 16 chromosomes from the sperm, दोनों मिल गए तो यहां पर क्या बन गए, 32 क्रोमोसोम। यहां तक इन दोनों कंडीशन में सब कुछ सिमिलरिटी है। अब the sex is determined by the feeding of these fertilized egg. यहां पे वेरिएशन है, ध्यान रखिएगा। यहां पर मैं नाम लिख देता हूं, इस वाले जो प्रोजेनी का डेवलपमेंट हो रहा है, इस प्रोजेनी का जब डेवलपमेंट हो रहा है during the course of ontogenic development, इसको फीडिंग की जाएगी रॉयल जेली से, है ना। तो यहां पर लिख देता हूं मैं, यहां पे लिख देते हैं अपने, क्या हो रहा है, फीडिंग हो रही है, किससे हो रही है, फीडिंग हो रही है royal jelly. Okay, royal jelly से इसको फीड किया जाएगा। इसको किससे किया जाएगा, during the course of ontogenetic development feeding हम कहेंगे नॉर्मल, जो कि इनका नॉर्मल फूड है, जो कि उससे। अब मैं यहां पर रॉयल जेली का अभी कंपोजिशन की बात नहीं करूंगा कि what is the chemical composition of royal jelly है, ठीक है ना, वो मैकेनिज्म अलग आ जाएगी, फिर सेक्स डिटर्मिनेशन से हम थोड़ा हट जाएंगे, तो टॉपिक को यहीं तक हम रखते हैं। तो हमने कहा ये जो फर्टिलाइज्ड एग है आगे डेवलपमेंट चलता रहेगा, और जब हम इसका फीडिंग किससे कराएंगे, रॉयल जेली के साथ। इसकी फीडिंग हम किससे करा रहे हैं, नॉर्मल इसकी फीडिंग हो रही है। तो रॉयल जेली नाम ही चल रहा है रॉयल, राजा महाराजाओं का भोजन है रॉयल, इससे बनेगी क्वीन, है ना। इससे किसका डेवलपमेंट होगा, क्वीन का डेवलपमेंट होगा। और ये क्वीन कैसी होगी, टू एन होगी, डिप्लॉइड होती है और फर्टाइल होती है। ये क्वीन कैसी होगी है, फर्टाइल होती है। फर्टाइल का मतलब क्या हुआ, the queen is able to produce eggs for the reproduction, इसलिए हमने कहा ये फर्टाइल है। और ये जो बन रहा है यहाँ पे डिप्लॉइड कंडीशन फर्टिलाइज्ड एग की, जो कि क्या है, जाइगोट। इसकी फीडिंग जब नॉर्मल कराएंगे तो इससे डेवलपमेंट किसका होगा, इससे डेवलपमेंट होगा वर्कर्स का, इससे डेवलपमेंट होगा वर्कर्स का। और ये वर्कर्स भी क्या होंगे, टू एन होंगे, डिप्लॉइड होंगे, मींस थर्टी टू क्रोमोसोम्स होंगे। और ये क्या होते हैं, ये होते हैं स्टराइल, अनेबल टू रिप्रोड्यूस, ये होते हैं स्टराइल होते हैं। अब आप देखें दोनों ही प्रोसीजर में सब कुछ सेम चल रहा था, केवल और केवल sex is determined, sex is determined by the feeding of the developing embryo. आप फीडिंग किस चीज से करा रहे, इससे सेक्स का निर्धारण हुआ, जबकि क्रोमोसोमल कंपोजिशन की बात करें तो फर्टिलाइज्ड एग तक दोनों में सिमिलर है। थर्ड कंडीशन में आते हैं, इस वाले में ये जो ओवम है जो हमने लिखा है सिक्सटीन क्रोमोसोम्स होते हैं, और ये कैसा है, हैप्लोइड होता है, अगुणित होता है, यानी कि इसमें सोलह, सिक्सटीन इसमें क्रोमोसोम्स है।
इसका निषेचन नहीं हो रहा है, फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, विदाउट फर्टिलाइजेशन इसका डेवलपमेंट हो रहा है। विदाउट फर्टिलाइजेशन जो डेवलपमेंट होता है उस प्रोसीजर को हम क्या बोलते हैं? पार्थेनोजेनेसिस। एक और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन रहा है, parthenogenesis. Parthenogenesis and what is the mean of parthenogenesis in Hindi? Parthenogenesis is called as अनिषेक जनन। अनिषेक जनन शब्दों को समझिएगा, अ अनुपस्थित यानी कि एब्सेंट, निषेक यानी कि निषेचन, और जनन का मतलब होता है प्रजनन। इस प्रकार का प्रजनन जिसमें निषेचन अनुपस्थित है तो अनिषेक जनन हुआ, इसको बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। इसमें फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। फर्टिलाइजेशन किससे होता है? स्पर्म से होता है फर्टिलाइजेशन। हमने कहा फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन जब नहीं होगा तो developing embryo, the, uh, reproduction of, we can say the generation of a new offspring without the fertilization, in that condition the offspring would be haploid, यानी कि अनिषेक जनन होगा without the contribution of male, without the contribution of the sperm, this egg, haploid egg develops into a new progeny, and ये जो प्रोजेनी होगी इससे क्या बनेंगे? इससे बनेंगे ड्रोन्स। इस drones, what is the drones? Drones are the males, males of the honey bee. Honey bee के, मधुमक्खी के जो नर होते हैं उनको ड्रोन कहते हैं। इनका डेवलपमेंट कैसा होता है? डायरेक्टली एग से होता है, without any contribution of sperm. अब यहां पर वर्ड को समझे, without any contribution of sperm. और स्पर्म कौन देता है? पिता देता है, फादर देता है। यानी इसका डेवलपमेंट हो रहा है फादर के बिना ही नहीं हो रहा है, डायरेक्टली मदर से हो रहा है। तो ये बन गए ड्रोन। और ये ड्रोन क्या होते हैं? ये ड्रोन होते हैं फर्टाइल, ये ड्रोन होते हैं फर्टाइल। तो यहां पर देखें तीन तरह की इसके अंदर क्या हुआ, वेरिएशन है। क्वीन बन रही है, वर्कर्स बन रहे हैं और ड्रोन। ड्रोन क्या होता है? मेल्स होते हैं। और नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कितने होते हैं? 16। ये मैं आपको इनिशियली पहले ही बता चुका हूं क्या कि sex determination, uh, in honey bee is called as the haploid diploid mechanism. And why do we say the haploid and diploid? Because all the males are haploid, all the males are haploid and all the females are diploid. That's why it is called as haploid and diploid mechanism कहते हैं। नेक्स्ट जनरेशन में क्या होगा, आप खुद थोड़ा सा सोचिएगा कि ये जो क्वीन है, ये जो फीमेल है, ये है डिप्लॉइड। अगर ये नेक्स्ट जनरेशन में एग्स बनाएगी तो कैसे बनाएगी? मियोसिस से। जैसा आपने यहां पहले पढ़ा इनिशियली, ये क्वीन है, यही तो क्वीन है, क्वींस है, डिप्लॉइड है, 32 क्रोमोसोम्स है, ऊजेनेसिस होगा, मियोसिस होगा, यानी अर्धसूत्री विभाजन होगा, तो हैप्लॉइड एक्स बनेंगे इसमें तो। लेकिन लेकिन ये जो मेल है वो ऑलरेडी कैसा है? मेल ऑलरेडी कैसा है? हैप्लॉइड है, अगुणित है, पहले से ही गुणसूत्र क्रोमोसोम कैसे हैं? 16 है। तो ये जब स्पर्म का फॉर्मेशन करेगा, स्पर्मेटोजेनेसिस करेगा, तो माइटोसिस ही होगा, मियोसिस नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं सिंपल सा एक लिख देता हूँ, स्पर्मेटोजेनेसिस जब होगा, इसमें स्पर्मेटोजेनेसिस जब कभी भी स्पर्मेटोजेनेसिस होगा तो आ, सेल डिवीजन कौन सा होगा? केवल और केवल माइटोसिस होगा। और इससे फिर क्रोमोसोम्स कौन से बनेंगे? आ, इससे स्पर्म बनेंगे haploid. Haploid sperms are produce consisting 16 chromosomes. तो दोनों में ही गैमेटोजेनेसिस में भी क्या हो गया? डिफरेंस हो गया। इन द फीमेल गैमेटोजेनेसिस में मियोसिस होता है, इन द मेल गैमेटोजेनेसिस में मियोसिस यानी अर्धसूत्री विभाजन नहीं होता है, केवल माइटोसिस होता है। तो कहने की बात है, ये एक सारा एक फॉर्मेट है। इस चार्ट को अगर आप समझ जाएँगे तो आप कंप्लीट चीजों को समझ पाएँगे कि किस तरीके से सेक्स डिटर्मिनेशन होता है honey bee में। कई बार आपको कंफ्यूजन के लिए कह दिया जाता है कि would you explain that, would you explain that a male has not a father but has mother, कि मेल के पिता नहीं है लेकिन माता है। कंफ्यूज नहीं होना। All the males are produced by the parthenogenesis. All the males, जितने भी नर होते हैं, ड्रोन्स होते हैं, all the drones are developed by the process of parthenogenesis. सभी प्रकार के नर अनिषेक जनन से उत्पन्न होते हैं, निषेचन होता ही नहीं है। डायरेक्टली मदर के द्वारा उत्पन्न अंडों से ही ड्रोन का डेवलपमेंट होता है। इसलिए क्या होगा, जो ड्रोन्स होते हैं यानी कि जो मेल्स हैं, उनकी माँ तो है, मदर है, पर फादर नहीं है। लेकिन, लेकिन ये जो फीमेल होती है, इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ है? fertilization से हुआ है, स्पर्म और ओवम से हुआ है। तो all the females has mother as well as father. तो ऐसे एग्जाम में लैंग्वेज को थोड़ा मोड़ा चेंज करके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं या डिस्क्रिप्टिव या शॉर्ट क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप इसको समझिएगा, वीडियो को रिपीटेड वॉचिंग कीजिएगा और जहाँ भी कंफ्यूजन होता है दोबारा वीडियो को जब देखेंगे तो कंफर्म आपको ये सब कुछ everything will be clear. Thank you और मजे के साथ में तैयारी करें और अच्छे मार्क्स लेकर आएँ। Best wishes.